नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज के इस वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर आप नर्स हो या फिर आप कोई भी हेल्थ केयर प्रोफेशन से बिलोंग करते हो तो आप आइसलैंड में कैसे जॉब अप्लाई कर सकते हैं। तो इस वीडियो में स्पेशली हम देखेंगे कि स्पेशली स्पेसिफिकली कि नर्सेस कैसे जॉब अप्लाई कर सकते हैं अपने ही कंट्री से। सो आपको आइसलैंड आने की कोई ज़रूरत नहीं है या फिर आइसलैंडिक लैंग्वेज भी लर्न करने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप डायरेक्टली अपने देश में बैठे बैठे इस जॉब को अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप सिलेक्टेड होते हैं तो सारी प्रोसेस में वो जो हॉस्पिटल है वो जो हायर करेगा आपको, वो हेल्प करेगा फ्रॉम आपका रेसिडेंस परमिट निकालने से, आपको लाइसेंस दिलाने से नर्सिंग का, और आपका अकोमोडेशन और सैलरी सब सब। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। अगर आप इस वीडियो को इंग्लिश में देखना चाहते हैं तो मैंने इसके इसका इंग्लिश वर्जन भी बनाया है, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं शायद उसकी लिंक पेस्ट करूँगा या फिर आप मेरे चैनल पर जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं इंग्लिश में। तो इसी के साथ चलो शुरू करते हैं आज का इस वीडियो। यस, <clears throat> तो मेरे आगे एक वेबसाइट है लैंडस्पिटाली करके। तो ये जो है लैंडस्पिटाली, ये, ये आप अगर इस पर जाएंगे, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप इंग्लिश भी चूज़ कर सकते हैं यहाँ से, तो आपको सारी इन्फॉर्मेशन इंग्लिश में मिल सकती है। लैंडस्पिटाली कहते हैं कि it's a national university of National University Hospital of Iceland. तो ये रेक्याविक जो कैपिटल है वहाँ पर है। और आप अगर इस पेज पर जाएंगे तो आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको दिखेगा कि अवेलेबल पोजीशंस, कि अभी कितनी अवेलेबल पोजीशंस है यहाँ पर, कौन से कौन से जॉब आप अप्लाई कर सकते हो। और यहाँ पर दो कैटेगरीज है, एक नॉन ईयू जो यूरोपियन यूनियन में नहीं आती जो कंट्रीज़, जहाँ से वो पीपल जो लोग आप, आप स्पेशली मैं ये बना रहा हूँ कि जो हिंदी में, ऑफ कोर्स हिंदी में बना रहा हूँ तो ऑब्वियसली कि people who are coming from non European country, जो अपनी अलग कॉन्टिनेंट है, एशियन कॉन्टिनेंट, वहाँ से आ रहे हैं, तो आपको क्या प्रोसेस है तो वो सब देखेंगे हम इसमें। तो आपको जाना है तीसरे टैब पर। यहाँ पर आपको सब आ, आ, सारी जानकारी इंग्लिश में है, लेकिन ऑब्वियसली आप अगर नर्सिंग सीखे हो, पढ़े हो, प्रैक्टिस कर रहे हो तो आपको इंग्लिश आती है ऑब्वियसली। तो मैं हिंदी में इसलिए बता रहा हूँ कि काफ़ी लोगों ने मुझे पूछा था कि आप हिंदी में वीडियो बनाएं, तो इसलिए बना रहा हूँ। और यहाँ पर आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। लेकिन इससे आगे बढ़ने के पहले मैं कुछ कहना चाहूँगा कि लास्ट टाइम मैंने नर्सिंग पर एक वीडियो बनाया था, आइसलैंड के लिए ही बनाया था। तो काफ़ी लोग कंफ्यूज थे कि इसका प्रोसेस कैसे स्टार्ट करना है, कि आप हेल्प करें हमारी। तो काफ़ी लोगों ने क्या किया कि वो वीडियो पूरा देखा नहीं कि सारी प्रोसेस कैसी करनी है, क्या क्या डॉक्यूमेंटेशन लगता है, और बस सवाल पूछने लग गए। तो मैं आपसे विनती करूंगा कि आप पूरा वीडियो देखिए, अगर आपको कुछ कन्फ्यूजन है कन्फ्यूजन है उसके बाद आप मुझे लिखिए, तो मैं शायद आपकी कुछ हेल्प कर पाऊँगा। अगर मैं हेल्प नहीं कर पाऊँगा तो ऑब्वियसली मैं आपको कुछ कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन दूंगा जहां आप उनसे जो आ, ये सारी जानकारी जहाँ से आती है उनसे डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हैं और ये इन्फॉर्मेशन निकाल सकते हैं। तो इसी के साथ और एक छोटा सा डिस्क्लेमर कि ये जो सारा रिसर्च मैं करता हूँ और वीडियोस बनाता हूँ ये मेरी ओन रिसर्च से होता है, या मैंने मैंने कुछ लोगों को देखा है या फिर पहचानता हूँ जो इस हेल्थ केयर प्रोफेशन में काम करते हैं, तो उन उसी बेस पे मेरा नॉलेज इस प्रोफेशन में आया है थोड़ा, और उसके बारे में रिसर्च कर कर कर। तो मैं नॉर्मली तो डेनमार्क पर वीडियो बनाता हूँ, लेकिन काफ़ी लोगों ने पूछा कि अगर डेनमार्क पे बना रहे तो आप आइसलैंड का भी बनाइए, तो काफ़ी पास में ही है, सारी लैंग्वेज भी ऑलमोस्ट सिमिलर है। तो सोचा कि मैं आपको लिए हिंदी में आइसलैंड का नर्सिंग का वीडियो बनाऊँ। तो अगर आप अगर कोई दूसरे प्रोफेशन से भी हैं इन हेल्थ केयर तो आप इस वीडियो को फॉलो कर सकते हैं। ऑब्वियसली प्रोसेस इसका सेम ही है, स्पेशली अगर आप डॉक्टर हो तो। आ, तो इसी के साथ चलो स्टार्ट करते हैं। यस, <clears throat> तो आप अगर इस लैंडस्पिटाली वेबसाइट पर जाएंगे तो आपको ये तीसरी टैब पर जाना है जहाँ पे लिखा है कि citizens from countries outside European Union area. यहाँ पे कुछ Important Links दिए हैं उन्होंने, जैसे कि ये है ईमेल एड्रेस। अगर आप नर्स, डॉक्टर या मेड टेक या फिर सो ऑन जो भी आपको कुछ जानकारी चाहिए इसके बारे में तो आप इनको कांटेक्ट कर सकते हैं इस ईमेल पर। और आपको अगर जॉब के बारे में कुछ जानकारी चाहिए तो आप ऑब्वियसली यहाँ पर एक ईमेल दिया है एचआर का, तो आप उनको कांटेक्ट कर सकते हैं जॉब के बारे में। लेकिन मेन अपना पॉइंट यह है कि आप कैसे इस प्रोसेस को शुरू कर सकते हैं, तो चलिए देखते हैं। तो यहाँ पर you can find information on our vacancies here. तो जिनकी इनकी सारी जो जॉब पोस्टिंग और वैकेंसीज अवेलेबल है उनकी वेबसाइट पर वो पोस्ट करते हैं, तो आप आपको जाना है वहाँ पर। तो आपको एक और एक बात एक्स्ट्रा बताना चाहूँगा कि अगर आप आ, आपके पास दो तरीके हैं आप आइसलैंड आकर नर्सिंग या फिर हेल्थ केयर प्रोफेशन में जॉब करने के। पहला तो ये कि अगर आपका आ, आपको आ, करना ही है आइसलैंड में जॉब तो आप आइए आइसलैंड में एज अ स्टूडेंट। आप एक या डेढ़ साल का कुछ डिप्लोमा होता है आइसलैंडिक लैंग्वेज में, वो कोर्स कंप्लीट कीजिए और वो एग्ज़ाम पास कीजिए, तो आपके लिए ऑप्शंस काफ़ी बढ़ जाते हैं और अपॉर्चुनिटीज़ काफ़ी बढ़ जाती है। क्योंकि देखिए यहाँ पर इंग्लिश के लिए तो दो ही अवेलेबल है फ़िलहाल। जैसे नर्स हो आप तो आपके लिए आपको ये इंग्लिश वाला जॉब अप्लाई करना है। अगर आप डॉक्टर हो तो आप वहाँ पे एक डॉक्टर के लिए भी है शायद, आ, लेकिन स्पेशली अब नर्स का देख रहे हैं तो हम वो देखते हैं। यहाँ पे देखो इंग्लिश में है लिखा हुआ है, आ, ये वाला जॉब आपको कुछ ओनली ये ही वाला जॉब आपको अप्लाई करना पड़ेगा आप अगर यूरोपियन यूनियन के आउटसाइड हो तो। अगर आप आइसलैंडिक लैंग्वेज जानते हो तो आपके पास अपॉर्चुनिटीज़ देखो कितनी सारी है, क्योंकि इसमें से कोई भी डिपार्टमेंट में कोई भी पोजीशन पर आप एज अ नर्स जो जो नर्सिंग के लिए स्पेशली है उस पर आप जॉब अप्लाई कर सकते हो, तो उसमें आपके चांसेस काफ़ी बढ़ जाएंगे आपको वो जॉब मिलने के।
उसमें भी कोई बात नहीं, अगर आपको आप ये वाला जो इंग्लिश में जॉब है वो अप्लाई कर सकते हो। आ, उसमें क्या होगा कि as a registered nurse you want to apply in Iceland, तो इंटरनेशनल नर्स वो आपको यहाँ पर अप्लाई करना पड़ेगा। तो यहाँ पर आप जब उस जॉब लिंक पे क्लिक करोगे तो आपके आप उस जॉब प्रोफाइल पे जा चले जाओगे और उसके बारे में आपको कुछ इन्फॉर्मेशन दी होगी यहाँ पर इम्पोर्टेंट। तो जब यहाँ पर देखो, यहाँ पर एक क्लिक है, बटन है अप्लाई करने के लिए। I think आप यहाँ से इंग्लिश में भी चूज़ कर सकते हो, लेकिन छोड़ो, यहाँ पर आप क्लिक करें। फिर यहाँ पर आप अपना अकाउंट बनाएं। अकाउंट बनाने के बाद जब आप लॉगिन करते हो तो आप इंग्लिश और आइसलैंडिक में स्विच कर सकते हो। इंग्लिश में चले जाए आप, और यहाँ पर देखो जब नीचे जाएंगे यहाँ पर तो आपको अपना एप्लीकेशन प्रोसेस स्टार्ट करना होगा यहाँ पर। तो मैंने थोड़ा सा कुछ इन्फॉर्मेशन डाली है मेरी ऐसी, तो ताकि आप लोगों को दिखा सकूँ कि how it works. तो <clears throat> यहाँ पर देखो आपको सारी अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन भरनी है, या फिर एजुकेशन जो है आपका, आ, आपका डिग्री डिप्लोमा जो भी है वो सब डालना है यहाँ पर। आपका प्रीवियस जॉब, आपका प्रीवियस जॉब नहीं होगा तो भी आप कुछ अलग रेफरेंसेस डाल सकते हैं। कॉम्पिटेंसेस आपके क्या क्या है, आप किस में स्पेशलाइज करते हो, या फॉर एग्जांपल अगर आप कार्डियक नर्स हो या फिर जो, जो भी आपका डिपार्टमेंट है वहाँ से वो स्पेशलिटी है जो आप यहाँ पे डाल सकते हो। रेफरेंसेस, तो इसमें ये भी है, एक है कि जो ऑलरेडी नर्सेस है या प्रैक्टिस कर रहे हैं एज अ नर्स, उनके पास तो लाइसेंस भी है और वो जॉब कर रहे हैं तो उनके पास रेफरेंस भी होगा। लेकिन मैं इसमें ये कहना चाहूँगा कि नर्सेस जो जिन अभी ग्रेजुएट हो रहे हैं या फिर जो लास्ट ईयर्स में है आपके स्टडीज़ में, उनके पास तो जॉब एक्सपीरियंस नहीं है, तो रेफरेंसेस कहाँ से लाएंगे? तो आप एक काम करें कि जो आपकी यूनिवर्सिटीज़ में टीचर्स हैं या फिर जो प्रोफेसर्स हैं या फिर कोई भी डॉक्टर्स जो आप पहचानते हो उनको अच्छे से, जो आपके बारे में कुछ अच्छा बोल सके, आपको रेफरेंस दे सके, एक लेटर बनाए उनसे कि आपके बारे में कि आप इस जॉब में यानी एज अ पर्सन कैसे हो, एज अ नर्स कैसे बनोगे, I mean कैसे हो, तो वो सारी चीज़ें उसमें डालकर वो लेटर आप उनसे लीजिए और अपना उनका स्टैम्प और सिग्नेचर लीजिए, तो उसको भी कंसिडर करते हैं कि एज अ रेफरेंस। सो आप जो जॉब नहीं कर रहे हैं, स्टूडेंट्स हैं, वो आप ये कर सकते हो। तो वो सारी चीज़ें यहाँ पर फिल आउट करनी है, फिर कमेंट्स या फिर आपको अपना सीवी, एप्लीकेशन, मोटिवेशन लेटर और अपनी पिक्चर्स भी सारी अपलोड करनी है यहाँ पर। तो चलिए एक्चुअली हम देखते हैं कि जॉब क्या है। तो जो आपका मेन टास्क रहेगा ना, वो है to provide nursing services, counselling and support to patients. Of course तो किसी भी नर्स का यही जॉब होता है कि आपको काउंसलिंग करनी है, सपोर्ट प्रोवाइड करना है, जो पेशेंट्स उनके पेरेंट्स, पेशेंट्स के फैमिली को भी। और आपको पार्टिसिपेट करना है कि इनडिसिप्लिनरी टीम वर्क्स में पार्टिसिपेट करना है और active participation development and implementation of innovation in nursing. So जो आपका नर्सिंग इनोवेशन का जो टीम वर्क होता है उनका, उसमें आपको एक्टिव पार्टिसिपेट करना है, आपको आइडियाज़ देने हैं इनोवेशन के लिए, क्या कर सकते हैं क्या नहीं कर सकते हैं, तो वो सब ये जो मेन है रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ वो है। और यहाँ पर देखो आपको एक बात और भी अच्छी है कि जो थर्ड आपको कितना काम करना है हफ्ते में, क्योंकि ऐसा होता है कि अपने स्पेशली जो एशियन कंट्रीज से आते हैं या फिर कोई भी कंट्री पकड़ लीजिए, जितना मैंने देखा है और जितने लोगों को मैं जानता हूँ इस प्रोफेशन में काम करते हैं, बहुत ही ज़्यादा काम कराते हैं उनसे, साठ साठ घंटा हफ्ते में और काफ़ी लंबी लंबी शिफ्ट्स। तो यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं है, आप इस चीज़ों का सारा ध्यान रखा जाता है यहाँ पर। स्पेशली डेनमार्क में क्या होता है कि आपको सैंतीस घंटे ही काम करना पड़ता है, उससे ज़्यादा नहीं। अगर उससे ज़्यादा कर रहे हैं तो आपको कॉन्ट्रैक्ट में लिमिट होता है कि इससे ज़्यादा नहीं कर सकते, और इससे ज़्यादा करते भी हैं तो आपको वो एक दिन की एक्स्ट्रा छुट्टी देते हैं, स्पेशली अगर नाइट शिफ्ट रही तो। और उसके ऑन टॉप ऑफ that कि जो आपको नॉर्मल जो सैलरी मिलती है, अगर आप वो वर्किंग आवर्स के ऊपर जॉब कर रहे हो तो आपको सैलरी थोड़ी ज़्यादा वो आवर्स में ज़्यादा मिलती है। अम, लेकिन वो कोई कोई प्रोफेशन में ही होता है। एंड that also आपको आपके डिपार्टमेंट से या फिर जो आपका uh, क्या कहते हैं सुपरवाइज़र है उनको परमिशन लेकर ही ये सब करना होता है। तो यहाँ पर लेकिन यहाँ पे दिखा है कि लिखा है thirty two to thirty six hours कि आपको बत्तीस से छत्तीस घंटे ही काम करना है आइसलैंड में, तो काफ़ी अच्छी बात है। और एक बहुत ही अच्छी बात इसमें यह है कि जो ये घंटे बत्तीस से छत्तीस घंटे उसमें ही आपका लैंग्वेज कोर्स इंक्लूडेड रहेगा, तो आपको एक्चुअली उसके लिए पैसे भी मिलेंगे सीखने के लिए आइसलैंडिक लैंग्वेज। तो आप, मैं उस पॉइंट पर ज़रूर आऊँगा अभी थोड़ी देर में, एक मिनट में। तो आप जब नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको मोर इन्फॉर्मेशन मिलेगी कि चलो इसको देखते हैं, कॉम्पिटेंसेस एंड रिक्वायरमेंट्स। तो आपके रिक्वायरमेंट्स क्या है, आप किस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है कि आप एलिजिबल हो इस पोजीशन को अप्लाई करने के लिए। तो सबसे पहले तो यह है कि आपको लाइसेंस चाहिए। As a nurse you want to practice nursing in Iceland, तो आप रजिस्टर्ड नर्स होने चाहिए आपकी अपनी कंट्री में। तो जैसे मैंने कहा कि कोई आप लास्ट ईयर में हो एजुकेशन के आपके, तो आप ऑब्वियसली जब पास आउट होंगे तो आपको लाइसेंस मिलेगा, या फिर आप कहीं इंटर्नशिप करना चाहोगे या फिर एक ईयर एक्सपीरियंस लेना चाहोगे, उसके ही बीच में आप ये सब सारी सारी तैयारी शुरू कर सकते हैं।
ताकि आपका एक्सपीरियंस भी आ सके, आपको रेफरेंस भी मिल सके अच्छा, और आपकी ये सारी तैयारी भी हो सके बाहर जाने के लिए। तो और जो है वो तो हो गया पहला नर्सिंग लाइसेंस, और दूसरा है जो education that meets the requirement as defined in the regulation on the education, जो इनका खुद स्पेशल इनके कंट्री का रेगुलेशन है, स्टैंडर्ड ऑफ एजुकेशन है, वो uh, देखेंगे कि आपके स्टैंडर्ड ऑफ एजुकेशन या डिग्री से मैच होता है कि नहीं, जो आपके पास डिग्री है एज नर्सिंग की। तो आ, वो आपको ये इस पर इस लिंक पर जाकर सारा पढ़ लेना है कि उसमें क्या क्या इंक्लूड करना है आपको, सो लाइसेंसेस एंड एवरीथिंग। तो नॉर्मली इसमें क्या होता है कि जो आपका डॉक्यूमेंटेशन होता है आपकी स्टडीज़ के बारे में कि आ, कौन से कौन से सब्जेक्ट थे, कितने कितने घंटे इसमें पढ़ाया हुआ है आपको, या फिर आपका क्लिनिकल वर्क कितना था, प्रैक्टिकल वर्क कितना था, उसमें क्या चीज़ें थी, तो वो आपको एक डॉक्यूमेंटेशन बनाना है और फिर वो सब बनाकर इनको भेजना है। और सबसे इम्पोर्टेंट बात कि आपको इंग्लिश आनी चाहिए। ऑब्वियसली आप अगर आइसलैंड जा रहे हो, आइसलैंडिक नहीं आ रही तो इंग्लिश तो आनी चाहिए। और दूसरी है कि विलिंगनेस टू लर्न आइसलैंडिक, तो आपको आइसलैंडिक सीखने की कोई ज़रूरत नहीं है पहले से। तो अगर आपकी आपको सिर्फ जॉब अप्लाई करना है कि देखना है कि अगर हम बाई चांस अगर आपको जॉब मिल जाता है तो ही आपको आइसलैंडिक सीखनी है, तो कितना अच्छी बात है। तो आपको फिजूल का वक्त ज़ाया नहीं करना पड़ेगा इस चीज़ में, आइसलैंडिक लैंग्वेज सीखने में। लेकिन जो बोल रहे हैं कि फ्लुएंट इंग्लिश होनी चाहिए, तो आपको उस चीज़ का एक्चुअली प्रूफ देना पड़ेगा कि आप फ्लुएंट हो इंग्लिश में। तो वो एक हो सकता है कि आपको आई एल टी एस देना पड़े, तो वो आपकी इंग्लिश लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट हो पाएगी। तो उसमें आप चार पाँच जो भी मिनिमम रिक्वायर्ड बैंड्स होते हैं आई एल टी एस में वहाँ आएंगे, तो आप आपके पास एक प्रूफ होगा कि आप इंग्लिश में आपकी अच्छी कमांड है और आप अप्लाई कर सकते हो वो। और मैंने इसके बारे में उनको एक्चुअली ईमेल भी लिखा है कि अगर आप कह रहे हो कि फ्लुएंट इन इंग्लिश, उसका कुछ सर्टिफिकेट देना पड़ेगा हमको, या फिर वो जॉब इंटरव्यू में आप जब जॉब हमारा इंटरव्यू लोगे तभी आप डिसाइड करोगे कि ओके this guy और this girl knows English language, तो इनको कुछ प्रूफ देने की ज़रूरत नहीं है। तो वो मैंने ईमेल लिखा है उनसे, अभी तक कुछ रिस्पांस नहीं आया, लेकिन अगर कुछ आता है तो मैं आपको कमेंट में वो पिन कर दूंगा, तो आप वहाँ देख सकते हैं। और लास्ट पॉइंट है professional ambition and excellence communication skill. Obviously her job में ये चीज़ तो चाहिए, स्पेशली अगर आप हेल्थ केयर सेक्टर में हो तो कम्युनिकेशन स्किल थोड़ी अच्छी होनी चाहिए। और जब आप इंग्लिश सीखोगे, आई एल टी एस सीखोगे, तो उसमें ये सब सारी सारी चीज़ें आती ही है। तो that was competences and requirement. So इधर अगर राइट साइड में हम देखें तो मोर इन्फॉर्मेशन कि ये अभी क्लोजिंग डेट इसकी ये है, लेकिन आपको चीज़ को ध्यान ज़्यादा नहीं देना है क्योंकि आ, सारी ये चीज़ें हर बार अगर ये जॉब ख़त्म हो गया तो वो नया job always they put different positions, तो आप डिफरेंट डिफरेंट पोजीशंस डालते हैं तो वो डेट ऑफ एप्लीकेशन एक्सटेंड होता रहता है। और यहाँ पर दिया गया है कि assistance guidance in applying, okay, कौन सी चीज़ें यानी सर्विसेज ये प्रोवाइड करते हैं अगर आपको जॉब मिल जाए तो। तो सबसे पहले तो आपको ये हेल्प करेंगे स्टार्टिंग में ही आपको रेसिडेंस परमिट दिलाने की, वर्क रेसिडेंस परमिट, ताकि आप आइसलैंड आ सके और फटाफट अपना नर्सिंग का जॉब स्टार्ट कर सके। और फिर आपको मिलेगा assistance in guidance applying for Icelandic nursing licence, जो आपका लाइसेंस लेना होगा आइसलैंडिक नर्सिंग से, वो आपको दिलाने में ये आपकी मदद करेंगे। और आपको professional development year, hospital foreign nurses participation करना पड़ेगा इस सारी चीज़ों में, डिफरेंट इवेंट्स में। Icelandic language course partly during working hours, तो जो मैंने कहा था कि जो बत्तीस से छत्तीस घंटे आपको जॉब करना है उसमें ही पार्टली ये वर्किंग आवर्स में ही आपको लैंग्वेज भी सिखाया जाएगा। आप ऑब्वियसली पार्ट टाइम एक्स्ट्रा भी ले सकते हैं बाहर, जॉब सेंट जो आपको पढ़ना होगा अगर जल, जल्दी सीखना होगा आइसलैंडिक लैंग्वेज तो वो, या फिर वो जो कोर्स प्रोवाइड कर रहे हैं हॉस्पिटल से ही वही आपको मदद करेगा आइसलैंडिक लैंग्वेज सीखने में। तो जो सैलरी का भी दिया है इन्होंने कि जो उनका स्टैंडर्ड होता है, जिनका अग्रीमेंट है नर्सेस का एसोसिएशन के साथ, उतना ही स्टैंडर्ड मिलेगा आपको। ऑब्वियसली वो वेरी करता है डिफरेंट कि आपका, आप जैसे न्यूली ग्रेजुएटेड नर्स हो तो स्टार्ट कर रहे हो आप, तो स्टैंडर्ड पैकेज जो होता है गवर्नमेंट का वही मिलेगा, जो उन, उन्होंने जो थ्रेशोल्ड डिसाइड किया वो। तो यस, उसके लिए आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट्स देने हैं, आपको देना है आपकी copies, educational credentials, nursing licence obviously जो आपका लाइसेंस है और वो आपका डिग्री जो जो आपने पढ़ा है वो, और ऑब्वियसली जो मैंने बताया था कि रेगुलेशन एजुकेशन राइट्स जो आपका, उसके लिए आपको अपनी डिग्री का एक डॉक्यूमेंटेशन बनाना पड़ेगा कि, कि कौन से कौन से सब्जेक्ट्स आपने पढ़े हैं, कितने आवर्स हैं, क्लिनिकल आवर्स कितने पढ़े, प्रैक्टिकल्स कितना है, वैसा वो सब सारी चीज़ें आपको वो इस पीडीएफ में जहाँ पे लिंक है ये वहाँ पे आपको मिल जाएगा। और दूसरा है इंट्रोडक्टरी लेटर इन इंग्लिश, तो आप खुद का जो इंट्रोडक्शन देंगे वो एक लेटर, आप इसको मोटिवेशन लेटर भी कह सकते हैं कि आप क्यों इस जॉब को अप्लाई करना चाहते हो, या फिर आप why you are the one कि वो आपको ही सिलेक्ट करे एज अ नर्स। तो इस ये सारी चीज़ें आप ध्यान में रख कर अच्छे से कुछ लेटर बनाएं। और दूसरा है employment certificates from previous employers. Obviously जैसे मैंने कहा कि अगर आप पहले से जॉब कर रहे हो कहीं पे एज अ नर्स तो आपको रेफरेंस मिलेगा वहाँ से, वो सारे सर्टिफिकेट्स आपको देने पड़ेंगे। और ये सारी चीज़ें आपको पीडीएफ फॉर्मेट में बनानी है। इस चीज़ का काफ़ी ध्यान रखें क्योंकि जब वो प्रोसेस करते हैं आपका एप्लीकेशन तो उनके लिए काफ़ी ईजी हो जाता है जब वो एक गाइडलाइंस डिफाइन करते हैं कि पीडीएफ में बनाना है या फिर वर्ड डॉक्यूमेंट्स में, तो पीडीएफ में बोला है उन्होंने तो पीडीएफ में ही बनाए, ध्यान रखें इस चीज़ का ताकि उनके लिए आसान हो सके आपका जो केस है वो प्रोसेस करने के लिए। <clears throat> और बस उतना ही है। अगर आपको कुछ क्वेश्चन है तो आप उनको एचआर को लिख सकते हैं job@landspitali.is पे, जो उनका ईमेल एड्रेस है फॉर एचआर। तो और कुछ नहीं है। और कितनी अच्छी बात है कि जो मैंने पहले वीडियो बनाया था उसमें थोड़ा कंफ्यूजिंग था, काफ़ी लोगों को समझ में नहीं आया कि इसमें थोड़ा सा डॉक्यूमेंटेशन ज़्यादा है, फॉर्म फिल आउट करने हैं या फिर मिसिंग इन्फॉर्मेशन है कि इस चीज़ को कैसे करना है। तो इसीलिए ये जो नए 2024 में जो नए रूल्स आए या फिर उन्होंने प्रोसेस सिंपल किया है, स्पेशली जो नॉन यूरोपियन कंट्रीज से आते हैं उनके लिए। तो यही था। अगर आपको इस चीज़ में किसी किसी भी चीज़ में अगर आपको, आप पहले तो सारा वीडियो पूरा देखें आप, अगर आपको कुछ भी इसमें हेल्प चाहिए तो आप कमेंट्स में लिखें, मुझे रीच आउट करें और मैं आपकी जितनी हो सके उतनी मदद करूँगा। ताकि मैं करता भी हूँ, आप देख लीजिए जिन्हों जिन्होंने मुझ मुझे लिखा है अपने किसी भी वीडियोस में, मैं उनको रिप्लाई करता हूँ हमेशा। और कोई कोई लोग तो काफ़ी फ़ोन भी करते हैं व्हाट्सएप पे, तो उनको भी मैं हेल्प करता हूँ काफ़ी। और काफ़ी लोग जो होते हैं कि इस प्रोसेस में काफ़ी आगे आते हैं, फिर वो उनसे हो नहीं पाता कि वो गिव अप कर देते हैं। लेकिन आपको ऐसा नहीं करना है, आप इस प्रोसेस को ट्रस्ट करें, go all in, you know कि आपको करना है तो आप इरादा बनाएं और वो होगा। Because I have seen people do that and come to Denmark और other places as a nurse और Healthcare Professional. तो अगर आपको इस चीज़ में कुछ भी हेल्प चाहिए तो आप प्लीज़ मुझे बताएं, तो आपकी हेल्प कर पाऊँगा मैं। तो thank you so much for watching. अगर आपको इस वीडियो में कुछ जानकारी अच्छी मिली हो तो आप प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट में लिखें कि आपको किस चीज़ में मदद चाहिए, फिर कुछ भी लिख दीजिए कमेंट में कि ये अच्छा लगा आपको वीडियो। और इस वीडियो को शेयर करें जिन जिन को ज़रूरत है इस वीडियो की उनको, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इसी तरह की अलग-अलग वीडियोस अलग-अलग कंट्रीज़ में आपके लिए मैं बना, बनाता रहूँ। और thank you for watching, bye bye.